हेलो दोस्तों, आप सभी का अपने YouTube channel best education centre में हार्दिक स्वागत है। दोस्तों आज हम पढ़ने वाले हैं दसवीं क्लास के साइंस के चैप्टर एट जीव जनन कैसे करते हैं, और ये इस चैप्टर के लिए Part-1 होगा। इससे पहले हमने सात चैप्टर तक सारे क्वेश्चन के आंसर, जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सबके आंसर हमने पढ़ लिए हैं। तो चलिए देखते हैं कि इस चैप्टर के पहले पार्ट में कौन-कौन से क्वेश्चन के आंसर हम करने वाले हैं। दोस्तों पहला प्रश्न हम पढ़ेंगे कि जनन किसे कहते हैं। ठीक है, जनन को ही प्रजनन भी कहते हैं, तो प्रश्न प्रजनन भी आ सकता है। जनन किसे कहते हैं, सजीवों में जनन की आवश्यकता क्यों होती है, है ना, इसके बारे में हमें लिखना है। दूसरा प्रश्न है कि प्रजनन में डीएनए प्रतिकृति का क्या महत्व है, ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तीसरा प्रश्न भी इंपॉर्टेंट है कि अलैंगिक प्रजनन और लैंगिक प्रजनन में क्या अंतर है। चौथा प्रश्न है कि अलैंगिक प्रजनन के विभिन्न विधियों के बारे में सचित्र लिखे या फिर वर्णन करें, इस तरीके से प्रश्न आ सकता है एग्जाम में। पांचवा प्रश्न है कायिक प्रवर्धन किसे कहते हैं, इसके लाभ लिखें। और छठा प्रश्न है उत्तक संवर्धन किसे कहते हैं। तो आप देख रहे होंगे कि सारे के सारे प्रश्न क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट है, है ना। तो चलिए वन बाई वन करके सारे प्रश्नों के आंसर हम शुरू करते हैं। तो जैसे कि दोस्तों पहला प्रश्न हम पढ़ेंगे कि जनन किसे कहते हैं, सजीवों में जनन की आवश्यकता क्यों है। तो दोस्तों इसका आंसर कैसे लिखेंगे, जनन या फिर इसको प्रजनन भी कहते हैं। ठीक है, तो जनन वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा सजीव अपने जैसे नए जीव उत्पन्न करता है, है ना। अगर जनन प्रक्रिया नहीं होती तो अपने जैसे नए जीव कैसे पैदा होते, जैसे इंसान के बच्चे कैसे होते, या फिर कोई भी जानवर हो गए, गाय हो गई, बकरियां हो गई, या फिर पेड़ पौधे हो गए। ठीक है, तो एक नया प्लांट नहीं आ पाता, एक नया पौधा नहीं आ पाता, है ना, अगर प्रजनन की प्रक्रिया नहीं होती तो। यानी कि अगर प्रजनन नहीं होता तो जीवों का अस्तित्व समाप्त हो जाता। ठीक है, तो प्रजनन एक ऐसी प्रक्रिया होती है जिसके द्वारा सजीव अपने जैसे नए जीव यानी कि नए संतान उत्पन्न करते हैं, है ना। तो आप समझ गए ना। अब देखो प्रजनन दो प्रकार के होते हैं, अलैंगिक प्रजनन और लैंगिक प्रजनन, राइट। अब प्रश्न था कि सजीवों में जनन की आवश्यकता क्यों है। तो सिंपल सा है कि सजी सभी जीवों में अपने अस्तित्व को बनाए रखने के लिए संतानोत्पत्ति का अद्वितीय गुण होता है। ठीक है, जितने भी सजीव होते हैं उनको अपने अस्तित्व, अस्तित्व का मतलब अपने वंश वृद्धि, है ना, वंश वृद्धि करने के लिए संतानोत्पत्ति का अद्वितीय गुण होता है। और यदि जनन क्रिया नहीं होगा तो संतानों की उत्पत्ति भी नहीं होगी, है ना, यानी कि उनका वंश समाप्त हो जाएगा, तो समस्त जीव जगत का अस्तित्व क्या हो जाएगा, समाप्त हो जाएगा। अतः पृथ्वी पर जीवन की निरंतरता को बनाए रखने के लिए यह अति आवश्यक है। लिख लोगे आप, बिल्कुल आसान सी भाषा में है। ठीक है, चलिए पढ़ते हैं नेक्स्ट प्रश्न। नेक्स्ट प्रश्न है कि प्रजनन में डीएनए प्रतिकृति का क्या महत्व है। ठीक है, डीएनए प्रतिकृति का क्या महत्व है, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, एग्जाम में कई बार आ चुका है। तो इसके आंसर किस प्रकार से लिखोगे, डीएनए के अणुओं में सबसे पहले ये देख लो कि डीएनए का फुल फॉर्म क्या होता है, डीऑक्सी राइबोन्यूक्लिक एसिड, ठीक है, ये एग्जाम में आ जाता है। और आरएनए का फुल फॉर्म होता है राइबोन्यूक्लिक एसिड, ठीक है, ध्यान रहेगा, डीऑक्सी राइबोन्यूक्लिक एसिड और आरएनए का राइबोन्यूक्लिक एसिड, ठीक है। डीएनए जो होते हैं इस तरीके से डबल न्यूक्लियो बेस में होते हैं, जबकि आरएनए सिंगल न्यूक्लियो बेस में होते हैं, ठीक है। तो डीएनए आरएनए काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, लेकिन आपको दसवीं क्लास में इसके बारे में डिटेल में नहीं पढ़ना, बस सिंपल से एक क्वेश्चन आपको पढ़ना है। तो दोस्तों क्या होता है कि डीएनए के अणुओं में अनुवांशिक गुणों का संदेश होता है, ठीक है। आपने नाइन्थ क्लास में पढ़ा होगा कि कोशिका के केंद्र में डीएनए पाया जाता है ना, और डीएनए का काम क्या होता है कि पेरेंट्स से उनके संतान में अनुवांशिक गुणों को पहुंचाना, है ना। तो वही बात है कि डीएनए के अणुओं में अनुवांशिक गुणों का संदेश होता है जो जनक से संतति पीढ़ी में जाता है, राइट। अतः जनन की मूल घटना डीएनए की प्रतिकृति बनाना होता है। जनन की मूल घटना होती है डीएनए की प्रतिकृति, यानी कि फोटोकॉपी करना होता है, ठीक है। तो क्या होता है कि जनन कोशिका में विभिन्न रासायनिक क्रियाओं द्वारा की दो प्रतिकृतियां बनती है जो एक दूसरे से कुछ अलग हो सकती हैं, ठीक है। और इसके बाद डीएनए की प्रतिकृतियां अलग हो जाती हैं, जिसके फलस्वरूप नई कोशिकाओं का निर्माण होता है। यानी कि डीएनए ही है जो कि आगे चल के अनुवांशिक गुणों को भी भेजता है और साथ में नई कोशिकाओं के निर्माण करने में हेल्प करता है, ठीक है। लिख लोगे आप कि डीएनए के अणुओं में अनुवांशिक गुणों का संदेश होता है जो जनक से संतति पीढ़ी में जाता है। पहली बात तो ये इंपॉर्टेंट है जो लिख सकते हो। अतः जनन की मूल घटना डीएनए की प्रतिकृति बनाना है और जनन कोशिका में विभिन्न रासायनिक क्रियाओं द्वारा डीएनए की दो प्रतिकृतियां बनती हैं जो एक दूसरे से कुछ अलग हो सकती हैं, है ना। इसके बाद क्या होता है कि डीएनए की प्रतिकृतियां अलग हो जाती हैं, दो प्रतिकृतियां पहले जुड़ी होती है फिर दोनों अलग हो जाती हैं, जिसके फलस्वरूप नई कोशिकाओं का निर्माण होता है, ठीक है। और ये डीएनए आरएनए का फुल फॉर्म जरूर याद रखना है, एग्जाम में आ सकता है, ठीक है, एक नंबर के लिए। चलिए पढ़ते हैं नेक्स्ट प्रश्न। नेक्स्ट प्रश्न है कि बहुत इंपॉर्टेंट है ये भी कि अलैंगिक प्रजनन और लैंगिक प्रजनन में क्या अंतर है, ठीक है। प्रजनन दो प्रकार के होते हैं ना, लैंगिक और अलैंगिक। तो इसको किस प्रकार से लिखेंगे? अलैंगिक प्रजनन और लैंगिक प्रजनन में निम्नलिखित अंतर है। अलैंगिक प्रजनन में क्या होता है कि इसमें एकल जीव नए जीव उत्पन्न करते हैं, यानी कोई एक ही, चाहे मेल हो या फीमेल हो, उससे कोई मतलब नहीं है, कोई एक ही जीव क्या होगा, चाहे कोशिका विभाजन करके या जैसे भी करके अपने जैसा नया जीव उत्पन्न करेगा, यहाँ पे कोई दो की जरूरत नहीं है। जबकि लैंगिक में क्या होता है कि दो एकल जीव चाहिए, एक नर चाहिए और एक मादा चाहिए, ठीक है, ये दो मिलकर ही नए जीव उत्पन्न करते हैं। एग्जाम्पल से समझ लो, अलैंगिक प्रजनन कौन करता है? अमीबा। अमीबा क्या होता है? उसके कोशिकीय विभाजन होता है जिससे नए जीव उत्पन्न होता है। लैंगिक प्रजनन में सिंपल सा एग्जाम्पल मानव ले लो, इंसान ले लो, ठीक है, इसमें महिला और पुरुष यानी नर और मादा दोनों शामिल होते हैं, जिससे नए बच्चे का जन्म होता है, राइट। ये बात क्लियर हो गई।
अब देखो दूसरा हम लिखेंगे कि इसमें अर्धसूत्री विभाजन नहीं होता, ठीक है। विभाजन की दो प्रक्रियाएं होती है, जिसमें से एक अर्धसूत्री भी है, अर्धसूत्री और समसूत्री होता है ना। तो अर्धसूत्री विभाजन इसमें नहीं होता, जबकि लैंगिक में अर्धसूत्री विभाजन होता है, ठीक है। तीसरा पॉइंट आप लिखोगे कि इसमें युग्मनज का निर्माण नहीं होता, ठीक है। युग्मनज का निर्माण कैसे होगा? जब नर और मादा दोनों के युग्मक भाग लेंगे तभी तो युग्मनज का निर्माण होता है ना, तो इसमें तो नहीं हो सकता, ठीक है। जबकि लैंगिक प्रजनन में युग्मनज का निर्माण होता है, ठीक है। अलैंगिक प्रजनन में क्या होता है कि जो नया जीव उत्पन्न होता है वो पैतृक जीव के समान या समरूप होता है, ठीक है। लैंगिक प्रजनन में जो बच्चा जन्म होगा यानी जो नया जीव जन्म होगा वो या तो अपने पैतृक के यानी पिता के समान होगा या समरूप होगा। जबकि लैंगिक प्रजनन में क्या होता है कि नया जीव अनुवांशिक रूप से पैतृक जीव के समान होता है परंतु समरूप नहीं होता, ठीक है। जरूर रूप जो है एक जैसा नहीं हो सकता, ठीक है ना। पांचवा आप अंतर लिखोगे कि सतत गुणन के लिए यह बहुत ही उपयोगी होता है और इसमें क्या होता है कि प्रजाति में विभिन्नता उत्पन्न करने में सहायक होता है, ठीक है। लैंगिक प्रजनन से क्या होता है कि प्रजाति में विभिन्नता आती है, थोड़ी परिवर्तन आता है ना। बच्चा क्या होता है अपने मम्मी पापा से थोड़ा सा डिफरेंट होता है, हर तरीके से डिफरेंट होता है, हार्मोनल भी डिफरेंट हो सकता है, फिजिकल, ठीक है, हर तरीके से डिफरेंट हो सकता है लैंगिक प्रजनन में, क्योंकि यहाँ पे दो लोग मिल रहे हैं तो दोनों के गुण उसमें शामिल होगा और एक नया गुण वाला बच्चा पैदा हो सकता है, राइट। और अगला लिखेंगे कि यह प्राय निम्न वर्ग के जीवों में अधिक पाया जाता है। निम्न वर्ग के जीव मतलब जिसमें कम कोशिकाएं होती हैं, सोचने समझने की क्षमता कम होती है ना, तो इनमें ये सारे होते हैं। जबकि उच्च वर्ग वाले जीवों में क्या होते हैं, लैंगिक प्रजनन होते हैं, ठीक है। तो I hope आपने ये सारे अंतर समझ लिए होंगे। इसमें से कोई भी पांच लिख लेना, एग्जाम में तीन या पाँच नंबर का ही आता है, ठीक है। चलिए पढ़ते हैं नेक्स्ट प्रश्न। नेक्स्ट प्रश्न है कि अलैंगिक प्रजनन की विभिन्न विधियां के बारे में लिखें। वैसे तो दोस्तों इनमें से कोई एक ही विधि आता है, मैं यहाँ पर एक ही क्वेश्चंस में ये सारे विधियाँ करा दे रहा हूँ, ठीक है। तो अलैंगिक प्रजनन के जो है मुख्यतः ये छः विधियाँ होती हैं, ठीक है। पहला विखंडन, दूसरा खंडन, तीसरा पुनरुद्भवन या फिर इसको पुनर्जनन कहते हैं, चौथा मुकुलन, पांचवा बीजाणु समासंघ या फिर इसको कहते हैं बीजाणु का बनना, ठीक है, और छठा है कायिक प्रवर्धन। तो ये छह विधियाँ इनमें से कोई एक आ जाता है और सबसे ज़्यादा आने वाला होता है कायिक प्रवर्धन, ठीक है, और विखंडन और खंडन, ठीक है, ये ज़्यादातर आ चुका है, बाकी सारे इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो चलिए वन बाई वन करके हम सारी विधियाँ पढ़ते हैं, ठीक है। तो दोस्तों पहला विधि है विखंडन। तो इसमें क्या होता है कि इस प्रजनन की प्रक्रिया में एक कोशिका दो या दो से अधिक कोशिकाओं में विभाजित हो जाती हैं, ठीक है। एक कोशिकीय जीव होती है ना, वो दो या दो से अधिक कोशिकाओं में विभाजित होती हैं। तो ये प्रक्रिया कौन सी होती है, विखंडन, है ना। जैसे अमीबा हो गया, प्लाज्मोडियम हो गया, ठीक है। तो देखो अमीबा प्लाज्मोडियम में ये देखो एक कोशिका है, ठीक है। और एक कोशिका क्या हो रहा है, विखंडित हो रहा है, और विखंडित होकर ना देखो ये बहुत सारी कोशिकाओं में ये देखो अलग अलग डाउटर न्यूक्ली बन रहे हैं, यहाँ पे एक न्यूक्लियस है, यहाँ पे अनेकों न्यूक्लियस बनकर क्या हो रहा है, नए जीव बनकर और बहुत सारे जीवों में कन्वर्ट हो जा रहे हैं, ठीक है। उस तरीके से अमीबा में भी प्रक्रिया होती है, है ना। तो विखंडन दो प्रकार के होते हैं, एक होता है द्विखंडन, तो इस प्रक्रम में जीव दो कोशिकाओं में विभाजित होता है, ठीक है। द्विखंडन का मतलब ही होता है दो भागों में खंडन होना, है ना, और ये प्रक्रिया अमीबा में होती है। और बहुखंडन में क्या होता है कि बहुत सारे, है ना, यानी इस प्रक्रम में जीव बहुत सारी कोशिकाओं में विभाजित हो जाती हैं, जैसे प्लाज्मोडियम। समझ में आया? विखंडन सिंपल सा है कि वह प्रजनन प्रक्रिया जिसमें एक कोशिका दो या दो से अधिक कोशिकाओं में विभाजित होता है, यानी कि एक ही कोशिका का जीव होगा, वो या तो दो कोशिका में विभाजित होगा या दो से अधिक में, लेकिन वो विभाजन के हिसाब से ही उसमें नए जीव की उत्पत्ति होती है, ठीक है, क्योंकि यह अलैंगिक प्रजनन की प्रक्रिया है। और जिस प्रकार से आप वीडियो में भी देख पा रहे होंगे। चलिए पढ़ते हैं नेक्स्ट इसका प्रक्रिया। नेक्स्ट प्रक्रिया है खंडन, ठीक है। तो इस प्रजनन की विधि में सरल संरचना वाले बहुकोशिकीय जीव, यानी वहाँ पे विखंडन में एक कोशिकीय जीव होते हैं, वो क्या होते हैं कि विखंडित होकर दो या दो से अधिक जीवों में खंडित होते हैं। लेकिन यहाँ पर क्या होता है कि बहुकोशिकीय जीव विकसित होकर छोटे छोटे टुकड़ों में खंडित हो जाते हैं, टूट जाते हैं यहाँ पे, ठीक है। तो ये टुकड़े बाद में वृद्धि करके क्या करते हैं, नए जीव विकसित हो जाते हैं, जैसे स्पाइरोगाइरा। वीडियो में भी आप देख पा रहे होंगे और फिगर में भी देख लो, ये स्पाइरोगाइरा है। तो स्पाइरोगाइरा क्या होता है कि ये बीच में जो है ना खंडन होना चालू हो जाता है, ठीक है। और खंडन होकर क्या होता है कि नए जीव की उत्पत्ति कर लेता है, ठीक है। तो इस तरीके से ये खंडन प्रक्रिया होती है। तो कभी कभार एग्जाम में आ जाता है कि विखंडन और खंडन में क्या अंतर है, ठीक है। तो विखंडन में वही है कि कोई एक कोशिकीय जीव दो या दो से अधिक कोशिकाओं में विभाजित हो जाती है, है ना। जबकि खंडन में आप लिखोगे कि सरल संरचना वाले बहुकोशिकीय जीव विकसित होकर छोटे छोटे टुकड़ों में खंडित हो जाते हैं और वही टुकड़े आगे चल के क्या हो जाते हैं, नए जीवों में विकसित हो जाते हैं, राइट। चलिए पढ़ते हैं नेक्स्ट विधि। नेक्स्ट विधि है पुनरुद्भवन या फिर पुनर्जनन, ठीक है। इसमें क्या होता है दोस्तों कि इस प्रक्रम में किसी कारणवश जब कोई जीव कुछ टुकड़ों में टूट जाता है, ठीक है, कुछ टुकड़ों में क्या होता है किसी कारणवश मान चलो टूट गया, जैसे ये देख सकते हो प्लेनेरिया क्या हो गया, टुकड़ों में यहाँ से टूट गया। तो टूटने के बाद क्या होता है, प्रत्येक टुकड़ा जो है ना एक नया जीव विकसित होता है। देखो यहाँ से क्या हो गया, दो जीव हो गए। हाइड्रा में भी ऐसे ही होता है, ठीक है। हालांकि हाइड्रा में पुनरुद्भवन के अलावा भी दूसरी विधि होती है, लेकिन पुनरुद्भवन भी हाइड्रा में होता है। ये भी क्या हो गया कि हाइड्रा जो है देखो किस कारणवश कट गया और कट के देखो एक ये जीव बन गया और एक जीव यहाँ पे बन गया, तो दो जीव यहाँ पर भी निर्माण हो गया, ठीक है। तो पुनरुद्भवन या फिर पुनर्जनन में आप लिख लोगे कि इस प्रक्रम में किसी कारणवश जब कोई जीव कुछ टुकड़ों में टूट जाता है तब प्रत्येक टुकड़ा नए जीवों में विकसित हो जाता है, ठीक है, जैसे प्लेनेरिया और हाइड्रा। याद देखो एग्जाम्पल भी जरूर याद करना, क्योंकि कई बार एग्जाम्पल दे दिया जाता है और एग्जाम में पूछा जाता है कि कौन सी विधि है प्रजनन की, ये किस प्रकार की विधि है, उसके बारे में लिखे। तो आपको खुद सोचना है कि ये विधि कौन सा हमने पढ़ा था और उसके बारे में क्या होता है, ठीक है, ध्यान रहेगा।
चलिए पढ़ते हैं नेक्स्ट इसकी विधि। चौथी विधि है मुकुलन, ठीक है। मुकुलन में क्या होता है कि इस प्रक्रम में जीव के शरीर पर एक उभार उत्पन्न होता है, ठीक है। जैसे आप देख रहे होगे हाइड्रा में किस तरीके से उभार उत्पन्न होता है, जिसे मुकुल कहते हैं। जो उभार उत्पन्न होता है ना उसे मुकुल कहा जाता है। और यह मुकुल पहले नन्हे पूर्ण जीव में विकसित हो जाता है, ठीक है। धीरे धीरे क्या होता है कि छोटे छोटे मुकुल होते हैं और ये धीरे धीरे बड़े होने लगते हैं, और बड़ा होने के बाद, विकसित होने के बाद क्या होता है ना कि ये जनक से अलग हो जाते हैं, टूट जाते हैं और अलग होकर एक नया जीव उत्पन्न कर लेते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आप एग्जाम्पल हाइड्रा और ईस्ट लिख लिख लेना, ठीक है, और वीडियो में आप देख सकते हो। तो इस तरीके से आप मुकुलन के बारे में लिखोगे, ठीक है। नेक्स्ट विधि है बीजाणु समासंघ, या ये कह सकते हैं बीजाणुओं का निर्माण। तो इस विधि में क्या होता है, देख सकते हो फिगर में, ठीक है, और वीडियो में भी, कुछ जीवों के तंतुओं के सिरे पर बीजाणुधानी बनती है, ठीक है। क्या होती है? बीजाणुधानी, ठीक है। इसमें क्या होते हैं, जिनमें बीजाणु होते हैं, छोटे छोटे क्या होते हैं, बहुत सारे बीजाणु होते हैं। अब क्या होता है, बीजाणुधानी एक गोल संरचनाएं होती हैं जो एक मोटी भित्ति से रक्षित होती है। अनुकूल परिस्थिति के समय क्या होता है कि बीजाणु धीरे धीरे वृद्धि करने लगते हैं और वृद्धि करके बीजाणुधानी से बाहर निकल जाते हैं और एक नए जीव का उत्पन्न करते हैं ना, जैसे राइजोपस, ठीक है। राइजोपस होता है, वीडियो में भी आप देख पा रहे होगे किस तरीके से क्या हो रहा है कि ये विकसित होकर और अलग जीव का निर्माण कर रहा है ना। तो बीजाणु समासंघ बिल्कुल इजी सा है कि कुछ जीव में तंतुओं के सिरे पर क्या बनता है, बीजाणुधानी, ठीक है। बीजाणुधानी याद रखना किसमें बनता है, बीजाणु समासंघ विधि में। इसमें क्या होते हैं, बीजाणु, ठीक है। और ये बीजाणुधानी गोल संरचना वाली होती है और एक मोटी भित्ति से रक्षित होती है, है ना। अनुकूल परिस्थिति आने पर क्या होता है कि बीजाणु जो है डेवलप करने लगते हैं, वृद्धि करने लगते हैं और ये डेवलप होकर एक नए जीव का निर्माण करते हैं, ठीक है। जैसे एग्जाम्पल में हो गया राइजोपस, ठीक है। नेक्स्ट विधि हम पढ़ते हैं, नेक्स्ट विधि है कायिक प्रवर्धन, ठीक है। कायिक प्रवर्धन, तो कुछ पौधों में नए पौधे का निर्माण उनके कायिक भाग, ठीक है, कायिक भाग जैसे जड़, तना, पत्तियां आदि से होता है, इसे कायिक प्रवर्धन कहते हैं। कायिक भाग होता है, जैसे देखो आलू में क्या होते हैं, छोटे छोटे ये डॉट होते हैं ना, उसको आँख कहते हैं ना। तो आलू जब बोया जाता है तो इन्हीं आँखों में से ना नए पौधे निकल आते हैं, ठीक है। तो इसी तरीके से आलू, शकरकंदी, गुलाब, ये सब जो होते हैं कायिक प्रवर्धन विधि द्वारा नए पौधे का निर्माण करते हैं। समझ रहे हो ना क्या लिखना है, कुछ पौधों में नए पौधे का निर्माण उसके कायिक भाग जैसे जड़, तना, पत्तियां आदि से होता है, तो इसे कायिक प्रवर्धन कहते हैं, ठीक है। इसमें देख सकते हो ये ब्रायोफिलम है, ठीक है। तो ब्रायोफिलम में क्या होता है, पत्तियां जब टूट के ज़मीन पे गिर जाती है ना, तो मिट्टी वगैरह इनको मिल जाता है, ह्यूमस मिल जाता है, मतलब एनर्जी मिल जाती है, तो इसी में से एक नया पौधा का निर्माण हो जाता है, ठीक है। अब कायिक प्रवर्धन विधि दो प्रकार की हो सकती है, एक प्राकृतिक और एक होता है कृत्रिम, यानी मानव भी इस विधि को यूज़ करते हैं, ठीक है। काफ़ी हेल्पफुल होता है नए प्रजाति का और डेवलप्ड प्रजाति को जन्म देने के लिए, ठीक है।
तो प्राकृतिक विधि में क्या होता है, जैसे जड़ द्वारा शकरकंदी और डहलिया, ठीक है, शकरकंदी और डहलिया जो होता है इसके जड़ों द्वारा नए पौधे उत्पन्न कर लेते हैं, ठीक है। तने द्वारा आलू और अदरक, ठीक है, आलू हो गया, अदरक हो गया। इसके बाद पत्तियों द्वारा ब्रायोफिलम हो गया। कृत्रिम विधि क्या होता है, जैसे रोपण विधि, आम को क्या किया जाता है, रोपण, ठीक है, रोपण मेथड से। गुलाब कर्तन विधि, लेयरिंग करके चमेली में किया जाता है, तो ये ध्यान रखना, ठीक है। कायिक प्रवर्धन के बारे में आप लिख लोगे ना, बहुत इंपॉर्टेंट है, ये एग्जाम में आता है। तो ये हमने छः की छः विधियाँ पढ़ लिया, आई होप आपने समझा होगा, ठीक है। इसको, इसमें थोड़ा सा भी कोई डाउट हो तो आप पीछे बैक करके फिर से देख लेना। बहुत आसान सा लैंग्वेज में है, बिल्कुल सिंपल, बिल्कुल लोएस्ट मतलब वर्ड कह सकते हैं, कम वर्डों में मैंने बहुत अच्छे से इसमें लिखा हुआ है, फिगर भी आपको दिखाया है, वीडियो भी जहाँ ज़रूरत है वहाँ दिखाया है, जिसे आप आसानी से समझ पाओ, ठीक है। अब चलिए पढ़ते हैं नेक्स्ट प्रश्न जो कायिक प्रवर्धन से ही संबंधित है। और प्रश्न क्या है कि कायिक प्रवर्धन किसे कहते हैं, इसके लाभ लिखे। तो परिभाषा वही होगा कि कुछ पौधों में नए पौधों का निर्माण उनके कायिक भाग जैसे जड़, तना, पत्ती आदि से होता है, इसे कायिक प्रवर्धन कहते हैं। एग्जाम्पल, ठीक है, अभी मैंने पीछे समझा दिया। अब मेन यहाँ पर बात है कायिक प्रवर्धन के लाभ, इसीलिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है। कायिक प्रवर्धन या फिर इसको संवर्धन भी कहते हैं, कायिक संवर्धन भी कहते हैं। तो कायिक प्रवर्धन भी लिखा आ सकता है, कायिक संवर्धन भी आ सकता है, बात वही है। तो इसमें क्या लिखेंगे हम, जैसे पहला लिखेंगे कि इस विधि से बिना बीज वाले पौधे, है ना, मतलब ऐसे पौधे जिसमें बीज नहीं होता, ठीक है, ऐसे फल या सब्जियां या फूल जिसके बीज नहीं होते, तो ऐसे बिना बीज वाले पौधों को भी उगाया जा सकता है कायिक प्रवर्धन विधि द्वारा, जैसे केला हो गया, गुलाब हो गया, ठीक है। दूसरा हम लिखेंगे कि इस विधि में नए पौधे अनुवांशिक रूप से जनक के समान होते हैं, ठीक है। ये फ़ायदा होता है कि अनुवांशिक रूप से अगर नया पौधा जो उत्पन्न होता है ना तो बिल्कुल समान होता है, कोई डिफरेंस नहीं आता। यानी जैसे कोई एग्जाम्पल ले लो कि केला है, ठीक है, काफ़ी स्वादिष्ट केला है, ठीक है, और उसके हम चाहते हैं कि सेम टू सेम एक नया पौधा उत्पन्न करे, तो इस विधि से हेल्पफुल होगा, क्योंकि वो बिल्कुल क्या होगा, अनुवांशिक रूप से अपने जनक के समान होगा, ठीक है। तीसरा आप लिखोगे कि इस विधि द्वारा बीज रहित फल उगाने में मदद मिलती है, यानी कि हम चाहते हैं ना कि कोई ऐसा फल जिसमें बीज ना हो, ठीक है, तो इस प्रकार के मेथड यूज़ करके, कृत्रिम मेथड मतलब कायिक प्रवर्धन का यूज़ करके हम ऐसा कर सकते हैं। चौथा है कि यह विधि पौधे उगाने का सस्ता और आसान तरीका होता है, ठीक है, बहुत आसान और सस्ता तरीका भी होता है। और इस विधि में पुष्प और फल बहुत कम समय में लगने लगते हैं ना। कृत्रिम मेथड से आजकल पौधे जो है इस तरीके से तैयार किए जाते हैं कि छोटे-छोटे होते हैं, है ना, चाहे सब्जी का हो चाहे फल का हो, और बहुत कम समय में ही उनमें छोटे-छोटे होते हैं और बहुत सारे फूल और फल आ जाते हैं, देखा होगा आपने, है ना। तो ये सब कायिक प्रवर्धन विधि है। तो आई होप आपने इसके लाभ समझ लिए, ठीक है, इसको याद रखना। चलिए पढ़ते हैं नेक्स्ट प्रश्न। अगला प्रश्न है दोस्तों कि उत्तक संवर्धन किसे कहते हैं, ठीक है। आज का ये अंतिम प्रश्न होगा इस पार्ट में, और इस पार्ट में हमने बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चंस पढ़े, है ना।
जो कि अलैंगिक प्रजनन से संबंधित है। आगे आने वाले पार्ट में ना हम लैंगिक प्रजनन पढ़ेंगे, जैसे नेक्स्ट पार्ट में पुष्प के बारे में पढ़ेंगे, फूलों के बारे में, है ना, पूरा डिटेल। और उसके अगले पार्ट में हम महिला और पुरुष में यानी नर और मादा का प्रजनन अंग और उससे संबंधित कार्य के बारे में पढ़ेंगे। तो देखते हैं ये वाले प्रश्न का आंसर हम कैसे लिखेंगे। तो दोस्तों उत्तक संवर्धन क्या होता है? कृत्रिम कायिक प्रवर्धन का एक आधुनिक तरीका है। यानी ये कह सकते हैं कि उत्तक संवर्धन जो होता है कृत्रिम कायिक प्रवर्धन का एक एग्जाम्पल है। इसे सूक्ष्म प्रवर्धन भी कहा जाता है, ठीक है, ये भी ध्यान रखना। इस विधि में शाखा के सिरे से कोशिकाएं लेकर, ठीक है, उन्हें पोषक माध्यम में रखा जाता है। इससे क्या होता है कि ये कोशिकाएं गुणन करके कोशिकाओं के गुच्छ जैसे कैलस कहते हैं, ठीक है, उसमें परिवर्तित हो जाता है। तो अब उस कैलस को हार्मोन माध्यम में रखा जाता है, जहां उसमें विभेदन होकर नए पौधे का निर्माण होता है, जिसे फिर क्या करते हैं कि उसे मिट्टी में रोपित कर देते हैं। समझ में आया? सिंपल सा इसमें आपको लिखना है कि कृत्रिम कायिक प्रवर्धन की एक ये आधुनिक तकनीक है, ठीक है, और इसे सूक्ष्म प्रवर्धन भी कहा जाता है। इसमें क्या होता है कि किसी भी पौधे के शाखा के सिरे से कोशिकाएं लेकर उन्हें पोषक माध्यम में रखा जाता है और वहाँ पर ये कोशिकाएं क्या होती है, गुणन करती है, यानी कि विखंडित होकर बहुत सारी कोशिकाओं के गुच्छ बना लेती हैं और उनको हम क्या कहते हैं, कैलस, ठीक है। अब कैलस को हार्मोन माध्यम में रखा जाता है, जहाँ उसमें विभेदन होकर नए पौधे का निर्माण हो जाता है। अब जब नया पौधा निर्माण हो गया तो उसको मिट्टी में रोपित कर दिया जाता है। और इसके एग्जाम्पल सजावटी पौधे हो गए कोई भी, ठीक है, गुलदाउदी का फूल हो गया, ऑर्किड हो गया, शतावरी हो गया, इन सब का जो है उत्पादन किस विधि से होता है, उत्तक संवर्धन की विधि से होता है। और नए नए सजावटी पौधे जितने भी है या मतलब कुछ विशेष गुण वाले जो पौधे होते हैं, सब उत्तक संवर्धन विधि द्वारा ही उत्पन्न किए जाते हैं, ठीक है। तो I hope आपने सारे प्रश्नों के आंसर बिल्कुल ईजिली तरीके से समझ लिया होगा, ठीक है। आज हमने क्या क्या पढ़ा एक बार देख लेते हैं। जनन हमने पढ़ा कि जनन क्या होता है और क्यों जरूरी है ना। दूसरा हमने पढ़ा कि प्रजनन में डीएनए प्रतिकृति का क्या महत्व है, बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है डीएनए का, है ना। तीसरा है कि अलैंगिक प्रजनन लैंगिक प्रजनन में क्या अंतर है, ये भी हमने पढ़ लिया, ठीक है। और चौथा पढ़ा था अलैंगिक प्रजनन की विभिन्न विधियाँ, जिसमें सारे विधि हमने पढ़े, विखंडन, खंडन, मुकुलन, ठीक है, कायिक प्रवर्धन, सारे चीज़ हमने पढ़ लिया। और कायिक प्रवर्धन किसे कहते हैं, इसके लाभ भी पढ़ लिए, उत्तक संवर्धन किसे कहते हैं ये भी पढ़ लिए। इसमें से दोस्तों एक क्वेश्चन तो हंड्रेड परसेंट श्योर है, ठीक है। आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, जिसमें हम पढ़ेंगे पुष्प, पुष्प की संरचनाएं, पुष्प के विभिन्न भाग, ठीक है, और किस प्रकार से उनमें प्रजनन की प्रक्रिया यानी बीज भरने की प्रक्रिया होती है, वो सारी चीज़ पढ़ेंगे, राइट। तो अपना ख्याल रखें, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों, जय हिंद।